Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. हम लोग देख रहे थे NCERT सार संग्रह, जिसमें MODERN HISTORY चल रहा था। आज हम लोग हिस्ट्री को कंप्लीट करने वाले हैं, दो तीन टॉपिक ही छूट गया था, तो चलिए इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं। तीन टॉपिक कौन कौन से हैं? तो कैबिनेट मिशन, संविधान सभा तथा अंतरिम सरकार का गठन, उसके बाद भारत का विभाजन एवं स्वतंत्रता और विविध को कंप्लीट कर लेंगे। अगला जो वीडियो आएगा यह बायोलॉजी से संबंधित आएगा, मैं बायोलॉजी को प्रारंभ करने वाली हूँ। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। अगर यह वीडियो पसंद आ रहा होगा तो लाइक करिएगा, चैनल को हो सके तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आज की इस वीडियो का, ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटली, जो कि लेबर पार्टी से संबंधित थे, द्वारा भारतीय नेताओं से बातचीत के लिए किस संसदीय दल का गठन किया गया? एटली के द्वारा भारतीय नेताओं से बातचीत करने के लिए कौन से संसदीय दल का गठन किया गया? तो कैबिनेट मिशन का गठन किया गया। कैबिनेट मिशन भारत कब आया? 24 मार्च 1946। 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन भारत आया। बिल्कुल आराम से चलेंगे। कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता ब्रिटेन में भारत मंत्री लॉर्ड पैथिक लॉरेंस द्वारा की गई तथा इसमें शामिल दो अन्य सदस्य स्टेफोर्ड क्रिप्स तथा ए वी अलेक्जेंडर थे। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात है कि लॉर्ड पैथिक लॉरेंस क्या था? तो अध्यक्ष था और स्टेफोर्ड क्रिप्स एवं ए वी अलेक्जेंडर दो अन्य सदस्य थे। नेक्स्ट है, कैबिनेट मिशन के भारत आगमन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो मौलाना अबुल कलाम आजाद। और आप लोग को पता ही होगा 1940 से लेकर के 1946 तक मौलाना अबुल कलाम आजाद ही कांग्रेस के अध्यक्ष बने हुए थे। कैबिनेट मिशन के आगमन के समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड वेवेल था। लॉर्ड वेवेल। कांग्रेस के किस प्रमुख नेता द्वारा कैबिनेट मिशन का पूर्ण समर्थन किया गया? तो महात्मा गांधी के द्वारा पूर्ण समर्थन किया गया। कैबिनेट मिशन के प्रमुख प्रावधान क्या-क्या थे? भारत की एकता बनाई रखी जाए, मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की मांग अस्वीकार कर दी गई, भारत एक संघ होगा जिसमें ब्रिटिश प्रांत तथा देशी रियासतें शामिल होगी, संविधान सभा का गठन किया जाएगा जिसमें प्रांतीय विधानसभा तथा देशी रियासतों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। एक बार फिर से देखेंगे, इसमें भारत की एकता बनाई रखी जाएगी, मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की मांग अस्वीकार कर दी गई, भारत एक संघ होगा जिसमें ब्रिटिश प्रांत तथा देशी रियासतें शामिल होगी, संविधान सभा का गठन किया जाएगा जिसमें प्रांतीय विधानसभा तथा देशी रियासतों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। नेक्स्ट है, कैबिनेट मिशन योजना को स्वीकार करके मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस कब मनाया गया? प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस जो मनाया गया यह मनाया गया 16 अगस्त 1946। पाकिस्तान दिवस कब मनाया गया था? पिछले वाले वीडियो में हमने बात भी किया था, 23 मार्च 1943 को पाकिस्तान दिवस मनाया गया था। और प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस कब मनाया था? तो 16 अगस्त 1946 को। आगे बढ़ते हैं, प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के दौरान हुए हिंसक घटनाओं को शांत करने के लिए गांधी जी कहाँ गए थे? प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के दौरान हुए हिंसक घटनाओं को शांत करने के लिए गांधी जी कहाँ गए थे? तो नोआखली। नोआखली है कहाँ? तो वर्तमान में बांग्लादेश में है।
नोआखली में गांधी जी के विवेक एवं साहस को देखकर माउंटबेटन द्वारा उन्हें कौन सी उपाधि दी गई थी? तो यह उपाधि दी गई थी one man boundary force. One man boundary force की उपाधि किसने दिया था? लॉर्ड माउंटबेटन ने। वर्ष 1922 के कांग्रेस अधिवेशन में किसके द्वारा यह विचार प्रस्तुत किया गया कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा के अनुसार होगी? यह इच्छा व्यक्त किया था महात्मा गांधी। या किसका विचार था? महात्मा गांधी का था। कब? तो 1922 के कांग्रेस अधिवेशन में। संविधान सभा के गठन का प्रावधान किस मिशन के अंतर्गत किया गया था? संविधान सभा के गठन का प्रावधान किस मिशन के अंतर्गत किया गया था? तो कैबिनेट मिशन के अंतर्गत। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार जुलाई 1946 में संविधान सभा के चुनाव हुए थे। कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार जुलाई 1946 में संविधान सभा के चुनाव हुए थे, जिनमें प्रांतों के लिए दो सौ छियानवे सदस्यों के लिए ही ये चुनाव हुए। कांग्रेस के 208, मुस्लिम लीग के तिहत्तर, पंद्रह अन्य दलों और स्वतंत्र उम्मीदवार निर्वाचित हुए। एक बार फिर से गौर करेंगे, कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार जुलाई 1946 में संविधान सभा के चुनाव हुए, जिनमें प्रांतों के लिए दो सौ छियानवे सदस्यों के लिए ही ये चुनाव हुए। कांग्रेस के 208, मुस्लिम लीग के तिहत्तर और 15 अन्य दलों और स्वतंत्र उम्मीदवार निर्वाचित हुए। संविधान सभा का पहला सत्र कब आयोजित किया गया? पहला सत्र आयोजित किया गया 9 दिसंबर 1946 और इसमें अस्थायी सदस्य किसे चुना गया? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को। दूसरी बैठक कब हुई थी? तो दूसरी बैठक हुआ 11 दिसंबर 1946, जिसमें अस्थायी अध्यक्ष चुना गया किसे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। प्रथम अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा और दूसरे अस्थायी अध्यक्ष चुना गया किसके? राजेंद्र प्रसाद को। कह सकते हैं कि प्रथम अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया है? राजेंद्र प्रसाद दूसरी बैठक में। वायसराय वेवेल द्वारा किसे अंतरिम सरकार बनाने का निमंत्रण किया गया? तो जवाहरलाल नेहरू को। वायसराय वेवेल द्वारा किसे अंतरिम सरकार बनाने का निमंत्रण दिया गया? जवाहरलाल नेहरू को। जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन कब किया गया? अंतरिम सरकार का गठन किया गया 2 सितंबर 1946 को। 2 सितंबर 1946 को अंतरिम सरकार का गठन किया गया। लियाकत अली सहित मुस्लिम लीग के पांच सदस्य कब अंतरिम सरकार में शामिल हुए? प्रैक्टिस सेट में यह क्वेश्चन देखने को ही मिला होगा। लियाकत अली सहित मुस्लिम लीग के पांच अन्य सदस्य कब अंतरिम सरकार में शामिल हुए? तो 26 अक्टूबर 1946 को। 26 अक्टूबर 1946। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान किसने फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई? फ्री इंडियन लीजन सेना नामक किसने बनाई? सुभाष चंद्र बोस। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान किसने फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई? सुभाष चंद्र बोस। अंतरिम सरकार का मंत्रिमंडल दिया गया है, जिसमें सदस्य का नाम और विभाग, जैसे कि जवाहरलाल नेहरू कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष, कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष, विदेश मामले एवं राष्ट्रमंडल से संबंधित मामले के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू ही बने। वल्लभ भाई पटेल गृह सूचना एवं प्रसारण विभाग तथा रियासत संबंधित मामलों के भी अध्यक्ष कौन बने? तो वल्लभ भाई पटेल। गृह सूचना एवं प्रसारण विभाग, रियासत संबंधी मामले के अध्यक्ष वल्लभ भाई पटेल। रक्षा विभाग किसके हाथों में आया? तो रक्षा विभाग आया बलदेव सिंह। रक्षा मंत्री बलदेव सिंह। उद्योग एवं आपूर्ति मंत्री कौन हुए? जॉन मथाई। शिक्षा मंत्री सी राजगोपालाचारी। कार्य खनन तथा बंदरगाह सी एच भावा। खाद्य एवं कृषि विभाग यह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के हाथों में आया। रेल विभाग, रेल मंत्री कौन चुने गए? तो आसफ अली। श्रम विभाग, श्रम मंत्री जगजीवन राम। वित्त मंत्री लियाकत अली खां। एक बार फिर से रिकॉल कर लेंगे। कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष, विदेश मामले एवं राष्ट्रमंडल से संबंधित मामले किसके हाथ में आया? जवाहरलाल नेहरू के हाथ में। वल्लभ भाई पटेल गृह मंत्री, प्रसारण मंत्री तथा रियासत मंत्री किन्हें बनाया गया? तो वल्लभ भाई पटेल को। रक्षा मंत्री किसे बनाया गया? तो बलदेव सिंह को। रक्षा मंत्री बलदेव सिंह। उद्योग एवं आपूर्ति मंत्री, उद्योग एवं आपूर्ति मंत्री बने जॉन मथाई। सी राजगोपालाचारी शिक्षा मंत्री। कार्य खान एवं बंदरगाह मंत्री कौन बने? सी एच भावा। खाद्य एवं कृषि मंत्री डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। रेल मंत्री आसफ अली। जग जगजीवन राम जो हैं यह श्रम मंत्री बने। लियाकत अली खां वित्त विभाग कह सकते हैं, वित्त मंत्री लियाकत अली खां बने। अशफाक उल्ला खां पहले मुस्लिम क्रांतिकारी थे जिन्हें स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान फांसी दी गई थी। किस कारण से बताएंगे? काकोरी षड्यंत्र मामले में इन्हें फांसी की सजा दी गई थी। नेक्स्ट टॉपिक है भारत का विभाजन एवं स्वतंत्रता। भारत का विभाजन एवं स्वतंत्रता। वीडियो पसंद आ रहा होगा तो लाइक करिएगा, किसी चीज़ में कमी महसूस हो रहा होगा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, उसमें सुधार करने का मैं प्रयास करूंगी। 20 फरवरी 1947 को किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री द्वारा जून 1948 से पहले भारत छोड़ने की घोषणा की गई? क्लीमेंट एटली के द्वारा। 20 फरवरी 1947 को किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री द्वारा जून 1948 से पहले भारत छोड़ने की घोषणा की गई? क्लीमेंट एटली। क्लीमेंट एटली ने लॉर्ड वेवेल के स्थान पर किसे वायसराय नियुक्त किया? लॉर्ड माउंटबेटन को। माउंटबेटन द्वारा विभाजन के साथ सत्ता हस्तांतरण के लिए योजना कब प्रस्तुत की गई? यह प्रस्तुत की गई 3 जून 1947। 3 जून 1947 को सत्ता हस्तांतरण के लिए योजना प्रस्तुत की गई। किस योजना को 3 जून योजना के नाम से जाना जाता है? तो माउंटबेटन योजना को 3 जून योजना के नाम से जाना जाता है। माउंटबेटन योजना के प्रमुख प्रावधान क्या क्या थे? जैसे कि पंजाब और बंगाल में हिंदू मुसलमान बहुसंख्यक जिलों के प्रांतीय विधानसभा के सदस्यों की अलग बैठक बुलाई जाए। उनके प्रतिनिधियों को यह निश्चित करना था कि प्रांत का विभाजन हो अथवा नहीं। एक बार फिर से, पंजाब और बंगाल में हिंदू मुसलमान बहुसंख्यक जिलों के प्रांतीय विधानसभा के सदस्यों की अलग बैठक बुलाई जाए। उनके प्रतिनिधियों को यह निश्चित करना था कि प्रांत का विभाजन हो अथवा नहीं।
विभाजन होने की दशा में दो डोमिनियन भारत और पाकिस्तान तथा दो संविधान सभाओं का निर्माण किया जाएगा। उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत तथा असम के सिलहट जिले में जनमत संग्रह द्वारा यह पता लगाया जाएगा कि वे भारत के किस भाग के साथ रहना चाहते हैं। विभाजन के गतिरोध को दूर करने के लिए एक सीमा आयोग का गठन किया जाएगा, जो कि गठन किया भी गया, रेड क्लिफ रेखा खींची भी गई। आगे बढ़ते हैं। भारत विभाजन के संदर्भ में वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में नियुक्त सीमा आयोग की अध्यक्षता किसने की थी? सिरिल रेड क्लिफ ने। कांग्रेस के किस अधिवेशन में भारत के विभाजन का प्रस्ताव स्वीकृत किया गया था? यह स्वीकृत किया गया दिल्ली अधिवेशन। कांग्रेस के किस अधिवेशन में भारत के विभाजन का प्रस्ताव स्वीकृत किया गया? दिल्ली अधिवेशन। भारत का विभाजन स्वीकार किए जाने के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन थे? तो यह थे J B Kripalani. J B Kripalani. वह कौन राष्ट्रवादी मुस्लिम नेता थे जिसने विभाजन को कभी स्वीकार नहीं किया? तो यह थे खान अब्दुल गफ्फार खान। खान अब्दुल गफ्फार खान। माउंटबेटन ने भारत की आज़ादी के लिए डिक्री वर्ड प्लान तैयार किया था। माउंटबेटन ने भारत की आज़ादी के लिए डिक्री वर्ड प्लान तैयार किया था, जिसे नेहरू ने यह कहते हुए अस्वीकार कर दिया था कि यह योजना भारत के बाल्कनीकरण को आमंत्रित करेगी, इसलिए इस योजना को बाल्कन प्लान भी कहा जाता है। याद रखिएगा, माउंटबेटन ने भारत की आज़ादी के लिए कौन सा प्लान तैयार किया था? तो डिकी बर्ड प्लान, जिसे नेहरू ने अस्वीकार कर दिया और इसे बाल्कनीकरण को आमंत्रित करने की बात कही, इस कारण से ही इसे बाल्कन प्लान भी कहा जाता है। गांधी जी की मृत्यु 30 जनवरी 1948 पर जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमारे जीवन से प्रकाश गायब हो गया है। पहले ही बात हमने कल भी लिया था। ब्रिटिश संसद द्वारा 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को किस नाम से माउंटबेटन योजना को स्वीकृति प्रदान की गई? तो यह प्रदान की गई भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। ब्रिटिश संसद द्वारा 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को किस नाम से माउंटबेटन योजना को स्वीकृति प्रदान की गई? भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के प्रमुख प्रावधान क्या क्या थे? चलिए यहाँ पे ध्यान देंगे। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से भारत को भारत और पाकिस्तान नामक दो भागों में बांट दिया जाएगा। प्रत्येक अधिराज्य में एक गवर्नर जनरल होगा जिसकी नियुक्ति इंग्लैंड का सम्राट करेगा। नए संविधान का निर्माण होने तक दोनों राज्यों का प्रशासन भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के अनुसार चलाया जाएगा। भारतीय रजवाड़ों को स्वतंत्र रहने का विकल्प नहीं दिया जा सकता, उन्हें या तो भारत में रहना होगा या पाकिस्तान में। यही सब बात कही गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत की स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो जे बी कृपलानी। भारत का अंतरिम वायसराय कौन था? तो लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन ही थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम एवं अंतरिम स्वतंत्र भारत के प्रथम एवं अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल, भारतीय गवर्नर जनरल पूछा जाए तो सी राजगोपालाचारी। कांग्रेस के किस प्रमुख नेता ने स्वतंत्रता दिवस के समारोह में भाग नहीं लिया था? तो महात्मा गांधी भाग नहीं लिए थे। कांग्रेस के किस प्रमुख नेता ने स्वतंत्रता दिवस के समारोह में भाग नहीं लिया था? महात्मा गांधी। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्यरात्रि में केंद्रीय असेंबली में जन गण मन तथा इकबाल द्वारा रचित सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा किसके द्वारा गाया गया? तो एम एस सुब्बुलक्ष्मी के द्वारा, एम एस सुब्बुलक्ष्मी के द्वारा। प्रथम बार भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की गई थी? तो गवर्नर जनरल के द्वारा। पाकिस्तान का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? मोहम्मद अली जिन्ना। पाकिस्तान का प्रथम गवर्नर जनरल मोहम्मद अली जिन्ना। भारतीय संविधान को पूर्ण रूप से कब लागू किया गया? तो 26 जनवरी 1950 को संविधान को पूर्ण रूप से लागू किया गया। भारत की स्वतंत्रता के पश्चात लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो जी वी मावलंकर को, जी वी मावलंकर। गांधी जी की मृत्यु, ये तो हमने बात कर लिया। अब है विविध और यह लास्ट टॉपिक है, इसके बाद हम लोग biology को प्रारंभ करने वाले हैं। Grand old man of India की उपाधि किससे दी जाती है? Grand old man of India Dadabhai Naoroji. Maharashtra में शिवाजी उत्सव व गणपति उत्सव की शुरुआत किसने किया था? तो बाल गंगाधर तिलक ने। शिवाजी उत्सव, शिवाजी उत्सव जो है अठारह सौ पंचानवे और गणपति उत्सव जो है अठारह सौ तिरानवे में प्रारंभ किया गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। जी वी मैकाले ने ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में यह टिप्पणी की कि कंपनी एक असंगति है, परंतु यह उस व्यवस्था का भाग है जहां सबकी असंगत है। किसने कहा था? तो जी वी मैकाले ने ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में यह टिप्पणी की कि कंपनी एक असंगति है, परंतु यह उस व्यवस्था का भाग है जहां सब ही असंगत है। भारतीय अशांति का जनक किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है बाल गंगाधर तिलक को। किसने कहा था? तो वैलेंटाइन चिरोल ने कहा था भारतीय अशांति का जनक बाल गंगाधर तिलक को। ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुना जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो यह थे दादा भाई नौरोजी। सन्यासी विद्रोह किस वर्ष आरंभ हुआ था? 1770 ईस्वी में। सन्यासी विद्रोह 1770 बंगाल वाले क्षेत्र। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध किसके शासनकाल में हुआ? तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग, या गलत दिया गया है, वॉरेन हेस्टिंग के समय नहीं हुआ था तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो हुआ था लॉर्ड हेस्टिंग के समय, ना कि वॉरेन हेस्टिंग के समय, 1817 से 18 के बीच में चला था।
ध्यान रखिएगा आप लोग, गांधी जी के दांडी मार्च से प्रेरित होकर किस नेता ने केरल में एक मार्च निकाला था? यह निकाला था के कलप्पन, कालीकट से पोयानूर। गांधी जी के दांडी मार्च से प्रेरित होकर किस नेता ने केरल में एक मार्च निकाला था? के कलप्पन, कालीकट से पोयानूर तक। सर्वोदय शब्द का प्रथम बार प्रयोग किसने किया था? तो महात्मा गांधी ने। दूसरे शब्द ने अवज्ञा आंदोलन की अवधि क्या थी? तो जनवरी 1932 से अप्रैल 1934 तक। अध्यक्षीय संबोधन के समय किस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की थी? यह वकालत की थी सुभाष चंद्र बोस। अध्यक्षीय संबोधन के समय किस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की थी? सुभाष चंद्र बोस। द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था? वर्ष 1945 में। मध्यकालीन विद्वानों या लेखकों में कौन जैन धर्म का अनुयायी था? जैन धर्म का अनुयायी कौन था? हेमचंद्र सूरी। द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? Winston Churchill. बंगाल में हुए स्वदेशी आंदोलन का समर्थन किसने किया था? अरविंद घोष ने। भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद किसने सुझाव दिया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? यह सुझाव दिया था महात्मा गांधी ने। विभाजन करो और छोड़ो का नारा किसने दिया था? विभाजन करो और छोड़ो का नारा दिया था मुस्लिम लीग ने। मुस्लिम लीग ने विभाजन करो और छोड़ो का नारा किसने दिया? मुस्लिम लीग ने। द्वितीय विश्व युद्ध के संबंध में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की क्या नीति थी? द्वितीय विश्व युद्ध के संबंध में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की क्या नीति थी? पूर्ण स्वतंत्रता का आश्वासन मिलने पर ब्रिटेन का सहयोग। ऑपरेशन पोलो किस देशी रियासत को भारत में विलय करने के लिए चलाया गया? तो हैदराबाद रियासत। स्वतंत्र भारत में प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन था? तो मोरारजी देसाई। रविन्द्रनाथ टैगोर की उनकी रचना गीतांजलि के लिए किस वर्ष नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? नोबेल पुरस्कार रविन्द्रनाथ टैगोर को दिया गया गीतांजलि के लिए 1913 में। रविन्द्रनाथ टैगोर को महान प्रहरी की संज्ञा किसने दी थी? यह दी थी महात्मा गांधी ने। रविन्द्रनाथ टैगोर को महान प्रहरी की संज्ञा किसने दी? महात्मा गांधी। ब्रिटिश काल के दौरान पड़े किस अकाल को प्रकोप का समुद्र मतलब सी ऑफ कैलमिटी कहा जाता है? तो यह कहा गया उड़ीसा का अकाल काल को। अकाल कब पड़ा था उड़ीसा में? अठारह सौ छियासठ। अठारह सौ छियासठ। ब्रिटिश काल के दौरान पड़े किस अकाल को प्रकोप का समुद्र कहा जाता है? उड़ीसा का अकाल अठारह सौ छियासठ। गुट निरपेक्षता नीति का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? गुट निरपेक्षता नीति जवाहरलाल नेहरू। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के जीवनीकार कौन थे? तो फ्रैंक मोरेस थे। जवाहरलाल नेहरू के जीवनीकार कौन थे? Frank Morris. Gokhale my political Gokhale my political Guru, Gokhale my political Guru नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? महात्मा गांधी ने।
गोखले मेरे राजनीतिक गुरु महात्मा गांधी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सरकारी इतिहासकार कौन थे? पट्टाभी सीतारामैया। किस राष्ट्रवादी मुस्लिम को सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है? तो खान अब्दुल गफ्फार खां को। भारत शासन अधिनियम 1935 को किसके द्वारा गुलामी का अधिकार पत्र कहा गया? तो यह कहा गया जवाहरलाल नेहरू के द्वारा गुलामी का अधिकार पत्र। 1940 ईस्वी में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी का गठन किसने किया? रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी का गठन एम एन राय ने, एम एन राय। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान कानून को तोड़ने के साथ साथ चौकीदारी कर न चुकाना, कोई कर नहीं तथा कोई किराया नहीं आदि आंदोलन भी चलाए गए। इस आंदोलन में समाज के सभी वर्गों यथा महिलाओं, छात्रों, जनजातियों, कामगारों, किसानों, व्यापारियों, कुछ मुस्लिम समुदाय आदि का समर्थन प्राप्त हुआ। याद रखिएगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान कानून को तोड़ने के साथ साथ चौकीदारी कर न चुकाना, कोई कर नहीं, कोई किराया नहीं आदि आंदोलन भी चलाए गए। इस आंदोलन में महिला, बच्चा, छात्र, जनजाति, कामगार, किसान, व्यापार, मुस्लिम समुदाय के भी कुछ लोग इसमें समर्थन प्रदान किए। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सहयोग पाने के लिए लाला हरदयाल ने वर्ष 1913 में गदर पार्टी की स्थापना की। ब्रिटिश काल में पारित महत्वपूर्ण अधिनियम, योजनाएं और प्रस्ताव, चलिए यहाँ पे ध्यान देंगे। रेगुलेटिंग एक्ट कब लाया गया? तो 1773 में। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में वॉरेन हेस्टिंग के समय भारत पर ब्रिटिश शासन का सीमित नियंत्रण। पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी, यह भी वॉरेन हेस्टिंग के समय बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना की गई। सत्रह सौ चौरासी पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना की गई। 1813 चार्टर एक्ट 1813 लॉर्ड मिंटो के समय लाया गया। कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार समाप्त हो गया। कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार चार्टर एक्ट 1813 के तहत समाप्त कर दिया गया। सती प्रथा निषेध कानून अठारह सौ उनतीस में लाया गया। सती प्रथा निषेध कानून अठारह सौ उनतीस लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय और सती प्रथा पर प्रतिबंध लाया गया। चार्टर एक्ट 1833 यह भी विलियम बेंटिक के समय और यह जो है बंगाल का अंतिम तथा भारत का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया। बंगाल का अंतिम तथा भारत का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया लॉर्ड विलियम बेंटिक को। चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन लॉर्ड डलहौजी के समय कंपनी का मात्र न्यास के रूप में भारत पर नियंत्रण, ट्रस्ट के रूप में भारत पर नियंत्रण चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के द्वारा किया गया। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन को लाई गई। लॉर्ड डलहौजी के समय विधवा विवाह का मान्यता दिया गया, विधवा पुनर्विवाह का मान्यता दिया गया। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ यह लाया गया लॉर्ड कैनिंग के समय। परिषद में भारतीयों का प्रवेश करवाया गया, पोर्टफोलियो प्रणाली को मान्यता दी गई जिसे विभागीय प्रणाली कहते हैं। सम्मति आयु अधिनियम यह लाया गया अठारह सौ इक्यानवे में। सम्मति आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे लैंसडाउन के समय बाल विवाह बारह वर्ष से कम आयु में विवाह पर प्रतिबंध लगा दिया गया।
नेक्स्ट है भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे लैंसडाउन के समय निर्वाचन प्रणाली का प्रारंभ किया गया। मिंटो मार्ले अधिनियम 1909 लॉर्ड मिंटो के समय पृथक निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम 1919 लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय प्रांतों में द्वैध शासन प्रारंभ किया गया। साइमन कमीशन 1927 लॉर्ड इरविन के समय संविधान निर्माण योजना। शारदा एक्ट 1930 लॉर्ड इरविन के समय विवाह की आयु न्यूनतम का निर्धारण, लड़कों की आयु जो है 18 वर्ष और लड़कियों की आयु 14 वर्ष निर्धारित किया गया। भारत सरकार अधिनियम 1935 लॉर्ड विलिंगटन प्रांतीय स्वायत्तता दी गई। अगस्त घोषणा प्रस्ताव 1940 लिनलिथगो के समय प्रादेशिक स्वशासन। क्रिप्स मिशन प्रस्ताव 1942 लिनलिथगो के समय संविधान सभा की योजना। बेवेल योजना 1945 लॉर्ड वेवेल के समय सभी दलों को मिलाकर परिषद निर्माण। कैबिनेट मिशन योजना 1946 लॉर्ड वेवेल संघ का निर्माण व प्रांतों की स्वायत्तता। माउंटबेटन योजना लॉर्ड माउंटबेटन के समय भारत का विभाजन। प्रमुख नारा दिया गया है, कर मत दो, कर मत दो, यह नारा किसका है? सरदार वल्लभ भाई पटेल का। करो या मरो या भारत छोड़ो, महात्मा गांधी। दिल्ली चलो, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस। जय जवान जय किसान, लाल बहादुर शास्त्री। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, बाल गंगाधर तिलक। इनकलाब जिंदाबाद, साम्राज्यवाद का नाश हो, भगत सिंह। साइमन कमीशन वापस जाओ, लाला लाजपत राय। आराम हराम है, जवाहरलाल नेहरू। सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, मोहम्मद इकबाल। सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, इकबाल। प्रमुख व्यक्ति एवं उनकी उपाधि दिया गया है। महात्मा महात्मा गांधी को यह उपाधि प्राप्त की गई थी, प्रदान की गई थी किसके द्वारा? रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हैं, सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था। महात्मा गांधी गुरुदेव कहकर संबोधित किसे किया था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर को। गुरुदेव किसे कहा जाता है? रविन्द्रनाथ टैगोर को। किसने कहा था? तो महात्मा गांधी। इस तरह से भी याद रख सकते हैं। सरदार उपाधि दिया गया था वल्लभ भाई पटेल को बारदोली की महिलाओं के द्वारा। देश रत्न किसे कहा जाता है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। किसने कहा था देश रत्न? तो महात्मा गांधी। विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद को कहा जाता है, यह उपाधि दी थी महाराजा खेतड़ी। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि अकबर द्वितीय ने दिया था। हरि विजय सूरी, हरि विजय सूरी को जगत गुरु की उपाधि किसने दिया था? तो अकबर ने दिया था। तानसेन को कंठाभरण वाणी की उपाधि अकबर ने दिया था। मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि महात्मा गांधी ने दिया। अर्धनग्न फकीर कह करके महात्मा गांधी को संबोधित किया था चर्चिल ने। चर्चिल ने कहा था महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर। आराम हराम हूँ माफ करिएगा, आराम हराम है, who live who lives if India dies वह पूर्ण स्वराज का नारा किसने दिया था? जवाहरलाल नेहरू ने। आराम हराम है, who lives if India dies वह पूर्ण स्वराज का नारा किसने दिया था? जवाहरलाल नेहरू। आगे बढ़ते हैं, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान लिखित प्रमुख पुस्तकें। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान लिखित पुस्तकें का नाम दिया गया और उसके लेखक का नाम दिया गया है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Unhappy India Lala Lajpat Rai. Unhappy India पुस्तक किसका है? तो लाला लाजपत राय का है। अनहैप्पी इंडिया लाला लाजपत राय। गीता रहस्य बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक का है गीता रहस्य, जो कि मांडले जेल में लिखा गया था। बंदी जीवन है सचिंद्र नाथ सान्याल का, बंदी जीवन Sachindra Nath Sanyal. Indian home rule अथवा हिंद स्वराज किसका है? तो महात्मा गांधी का है। इंडियन होम रूल अथवा हिंद स्वराज पुस्तक किसकी है? महात्मा गांधी का। India divided doctor Rajendra Prasad, India divided किसका है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। India Today Rajni Palme Dutt, India Today पुस्तक किसकी है? रजनी पाम दत्त का है। आगे बढ़ते हैं, nation in making Surendranath Banerjee, nation in making किसका है? सुरेंद्रनाथ बनर्जी का। Pakistan and the partition of India Bhimrao Ambedkar, Pakistan and the partition of India किसकी पुस्तक है? भीमराव अंबेडकर की। The philosophy of the bomb Bhagwati Charan Vohra, the philosophy of bomb किसका है? भगवती चरण वोहरा का है। माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ किसका है? महात्मा गांधी का। My experiment with truth Mahatma Gandhi. Satyarth Prakash Dayanand Saraswati, Satyarth Prakash Dayanand Saraswati. Indian struggle Subhash Chandra Bose. Poverty and un British rule in India Dadabhai Naoroji. India struggle किसका है? सुभाष चंद्र बोस का है। Satyarth Prakash Dayanand Saraswati. Poverty and un British rule in India Dadabhai Naoroji. Anand Math पुस्तक किसका है? बंकिम चंद्र चटर्जी का। India wins freedom Maulana Abul Kalam Azad. Discovery of India Jawaharlal Nehru. Discovery of India किसका है? जवाहरलाल नेहरू का। India from Curzon to Nehru and after Durga Das. India from Curzon to Nehru and after Durga Das. The scope of happiness, the scope of happiness, the scope of happiness Vijay Lakshmi Pandit. India and Indian mission Alexander Duff. India and Indian mission किसका है? अलेक्जेंडर डफ का है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम वी डी सावरकर का पुस्तक है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम वी डी विनायक दामोदर सावरकर पूरा नाम हुआ। Life divine Aurobindo Ghosh. Song of India Sarojini Naidu. Gitanjali Gora crescent moon post office Rabindranath Tagore. Gitanjali Gora crescent moon post office Rabindranath Tagore.
Nation's Voice Radha Krishnan, Nation's Voice पुस्तक किसकी है? राधा कृष्णन की। गैदरिंग स्टॉर्म लैपियरे और कॉलिंस, लैपियरे और कॉलिंस की पुस्तक है। Essays on Gita Aurobindo Ghosh, essays on Gita Aurobindo Ghosh. Neel Darpan यह किसका है? दीनबंधु मित्र का। The bunch of old letters Jawaharlal Nehru, the bunch of old letters किसका है? जवाहरलाल नेहरू का है। Hits for self culture, hits for self culture पुस्तक किसकी है? तो है लाला हरदयाल की। इंडियन फिलोसफी पुस्तक किसकी है? इंडियन फिलोसफी पुस्तक है डॉक्टर राधा कृष्णन का। इंडिया अनरेस्ट पुस्तक किसका है? तो वैलेंटाइन सिरोल का। इसी में कहा गया था बाल गंगाधर तिलक के बारे में कि भारतीय अशांति का जनक है। आगे बढ़ते हैं। India a nation Annie Besant, India a nation पुस्तक किसकी है? एनी बेसेंट का। Economic history of India R C Dutt, Indian Renaissance C F Andrews, the riddles of Hinduism Bhimrao Ambedkar, the riddles of Hinduism किसका है? भीमराव अंबेडकर का है। Indian diary S Montagu, commentaries on the Quran Sir Syed Ahmad Khan, commentaries on Quran किसका है? सर सैयद अहमद खान का है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है युद्ध, वर्ष और संधि। प्रथम कर्नाटक युद्ध 1746 से 48 के बीच और एला सापला की संधि के तहत समाप्त हुआ था। जब युद्ध सम, जब समाप्त होता था तभी संधि होती थी। तो ये डेट याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, बस ये याद रखा करिएगा कि प्रथम कर्नाटक युद्ध जो हुआ था 1746 से 48 तक चला था और 48 में ही प्रथम कर्नाटक युद्ध समाप्त हुआ था। तो एला सापला की संधि जो हुई थी यह 48 में ही हुई थी, ठीक है। तो ये डेट अलग से याद रखने की कोनो जरूरत नहीं है। द्वितीय कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन पांडिचेरी की संधि के तहत सत्रह सौ चौवन में यह संधि हुई थी। तृतीय कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ अंठावन से लेकर के सत्रह सौ तिरसठ या फिर कहीं कहीं सत्रह सौ छप्पन से तिरसठ दिया रहता है। पेरिस की संधि सत्रह सौ तिरसठ। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर मद्रास की संधि के तहत यह समाप्त हुआ था। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध सत्रह सौ पचहत्तर से बिरासी पुरंदर की संधि जो कि सत्रह सौ छिहत्तर में हुआ था और बड़गांव की संधि सत्रह सौ उनासी ईस्वी में हुआ था और सालाबाई की संधि सत्रह सौ बिरासी में हुआ था। पुरंदर की संधि सत्रह सौ छिहत्तर, बड़गांव की संधि सत्रह सौ उनासी, सालाबाई की संधि सत्रह सौ बिरासी। क्लियर। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से चौरासी के बीच तक चला। मंगलौर की संधि के तहत यह युद्ध समाप्त हुआ। सत्रह सौ चौरासी में मंगलौर की संधि हुई। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ नब्बे से बानवे श्रीरंगपट्टनम की संधि के तहत सत्रह सौ बानवे में यह समाप्त हुई थी। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे मैसूर पर ब्रिटिश का नियंत्रण हो चुका था, जिसमें टीपू सुल्तान की हार हुई थी और मृत्यु प्राप्त हुआ था। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध 1803 से 1805, इसमें देवगांव व सुरजी अंजनगांव की संधि की गई थी 1803 में। राजपुर घाट की संधि 1805 में हुआ था।
1803 में देवगांव व सुरजी सुरजी अंजनगांव की संधि, राजपुर घाट की संधि 1805 में हुआ था। आंग्ल नेपाल युद्ध 1814 से 16 सुंगौली की संधि के तहत समाप्त हुआ था 1816 में। सुंगौली की संधि कब हुआ था? 1816। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध 1816 से 19 और पूना की संधि के तहत यह समाप्त हुआ था। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध 1824 से 26, यादव की संधि जो कि 1826 में हुई थी। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध 1845 से 46, लाहौर की संधि व भैरोवाल की संधि जो कि 1846 में हुआ था, इसी संधि के तहत यह समाप्त हुआ था। अठारह सौ अड़तालीस से उनचास द्वितीय आंग्ल आंग्ल सिख युद्ध अठारह सौ उनचास में पंजाब का विलय कर लिया गया था। एक बार फिर से आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। फिलहाल मैं आगे बढ़ती हूँ, अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध अठारह सौ उनचालीस से बयालीस लॉर्ड ऑकलैंड तथा द्वितीय आंग्ल मराठा, माफ करिएगा, प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध अठारह सौ उनचालीस से बयालीस लॉर्ड ऑकलैंड के समय, वही द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध अठारह सौ अठहत्तर से अस्सी लॉर्ड लिटन के समय हुआ था। बंगाल तथा भारत के गवर्नर जनरल और वायसराय रॉबर्ट क्लाइव सत्रह सौ सत्तावन से साठ, सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ, प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में इसी के समय बंगाल में द्वैत शासन लागू किया था। इलाहाबाद की प्रथम व द्वितीय संधि रॉबर्ट क्लाइव ने ही किया था। उसके बाद हेनरी वेस्टॉट और इसका कार्यकाल है 1760 से लेकर के पैंसठ, और हेनरी वेस्टॉट के समय ही बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में। नेक्स्ट है हैरी वेलेस्ट। हैरी वेलेस्ट का कार्यकाल है सत्रह सौ सड़सठ से लेकर सत्रह सौ उनहत्तर। द्वैत शासन के समय बंगाल का गवर्नर कौन था? हैरी वेलेस्ट था। जॉन कार्टियर सत्रह सौ उनहत्तर से सत्रह सौ बहत्तर प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो हुआ था जॉन कार्टियर के समय में ही। वॉरेन हेस्टिंग सत्रह सौ बहत्तर से चौहत्तर बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल, गवर्नर सिर्फ गवर्नर जनरल नहीं, गवर्नर गवर्नर सिर्फ बंगाल से द्वैत शासन को समाप्त किया तथा प्रथम मदरसे की स्थापना वॉरेन हेस्टिंग ने ही की। बंगाल के गवर्नर जनरल, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग ही बना सत्रह सौ चौरासी से सत्रह सौ पचासी। बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल रेगुलेटरी एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर इसी के समय, प्रथम मराठा युद्ध इसी के समय, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध इसी के समय, इजारेदारी प्रथा का आरंभ भी इसी के समय हुआ था वॉरेन हेस्टिंग के समय। उसके बाद लॉर्ड कॉर्नवालिस सत्रह सौ छियासी से तिरानवे और थोड़ा थोड़ा छोटा सा काल, काल था अठारह सौ पाँच, तो सत्रह सौ छियासी से तिरानवे के बीच इसका कार्यकाल रहा लॉर्ड कॉर्नवालिस का। द्वितीय आंग्ल तृतीय आंग्ल आंग्ल मैसूर युद्ध, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि सत्रह सौ नब्बे से बानवे तक चला था लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय। बंगाल प्रांत अस्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था सत्रह सौ तिरानवे में, अस्थायी बंदोबस्त बंगाल वाले क्षेत्र में।
लागू किया गया था बंगाल, बिहार, उड़ीसा इस सब क्षेत्र में। शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत लागू किया लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। सर जॉन शोर सत्रह सौ तिरानवे से अंठानवे, चार्टर अधिनियम सत्रह सौ तिरानवे और अहस्तक्षेप की नीति किसने अपनाई? सर जॉन शोर ने। अहस्तक्षेप की नीति किसने अपनाई? Sir John Shore. Lord Wellesley सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच, सहायक संधि की नीति इसी किसने लाया गया सत्रह सौ अंठानवे में। चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था, चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध जो कि अठारह सौ तीन से लेकर के अठारह सौ पाँच तक चला था। वर्ष सत्रह सौ निन्यानवे प्रेस पर सेंसर लगाया। कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना भी लॉर्ड वेलेजली ने ही की थी। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कलकत्ता में अठारह सौ एक में किसने किया था? Lord Wellesley. Sir George Barlow, इसका कार्यकाल है अठारह सौ पाँच से अठारह सौ सात, रियासतों में अहस्तक्षेप की नीति का समर्थन किया। लॉर्ड मिंटो प्रथम अठारह सौ सात से अठारह सौ तेरह, इसी के समय में अमृतसर की संधि अठारह सौ नौ में अंग्रेज और किसने किया था? राजा रंजीत सिंह। लॉर्ड हेस्टिंग अठारह सौ तेरह से अठारह सौ तेईस, आंग्ल नेपाल युद्ध, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध तथा रैयतवाड़ी व्यवस्था जो कि अठारह सौ बीस और महालवाड़ी व्यवस्था अठारह सौ बाईस में लागू हुआ। लॉर्ड एमहर्स्ट, इसका कार्यकाल अठारह सौ तेईस से अट्ठाईस, प्रथम आंग्ल वर्मा युद्ध जो हुआ था लॉर्ड एमहर्स्ट के समय ही, और बैरकपुर छावनी में विद्रोह जो हुआ था अठारह सौ चौबीस में लॉर्ड एमहर्स्ट के समय। लॉर्ड विलियम बेंटिक अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ तैंतीस, अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ तैंतीस, यह भी बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल हुआ और यह जो है भारत का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया। सती प्रथा पर रोक लगाया और ठगी प्रथा का अंत किया। सती प्रथा पर रोक अठारह सौ उनतीस और ठगी प्रथा का अंत किया अठारह सौ तीस में। आगे बढ़ते हैं, अब आ गया अठारह सौ तैंतीस की चार्टर एक्ट के तहत भारत का गवर्नर जनरल का पद लाया गया था और प्रथम भारत के गवर्नर जनरल कौन बना? तो Lord William Bentinck. Charter act अठारह सौ तैंतीस तथा विधि आयोग का गठन किया गया और प्रथम विधि आयोग लॉर्ड मैकाले बना। लॉर्ड मैटकॉफ, लॉर्ड मैटकॉफ अठारह सौ पैंतीस से अठारह सौ छत्तीस, इन्हें भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। लॉर्ड मैटकॉफ को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। लॉर्ड ऑकलैंड, इसका कार्यकाल है अठारह सौ छत्तीस से बयालीस, प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध, प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध इसी के समय में हुआ था। लॉर्ड एलन बरो अठारह सौ बयालीस से चौवालीस, भारत में दास प्रथा का अंत किसने किया था? तो लॉर्ड एलन बरो ने। कब? अठारह सौ तैंतालीस में। प्रथम अफगान युद्ध की समाप्ति जो हुआ था लॉर्ड एलन बरो के समय ही। लॉर्ड हार्डिंग प्रथम अठारह सौ चौवालीस से अड़तालीस, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध लाहौर संधि द्वारा समाप्त हुआ।
लॉर्ड डलहौजी अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ छप्पन, द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध, द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध, चार्ल्स वुड की शिक्षा नीति जिसे शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है, वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन में ही लाया गया था डलहौजी के समय। व्यपगत सिद्धांत लाया अठारह सौ अड़तालीस में, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड डलहौजी के समय। लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ छप्पन से सत्तावन भारत का अंतिम गवर्नर जनरल तथा इसी के समय अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था। रॉबर्ट क्लाइव ने मुंगेर, इलाहाबाद तथा बांकीपुर में सेना के लिए तीन केंद्रों की स्थापना की। मुंगेर जो कि बिहार में है, इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में है और बांकीपुर पश्चिम बंगाल में है। यह तीनों जगह सेना का केंद्र स्थापित किया था। भारत के वायसराय को अब देखेंगे। वायसराय का पद लाया गया था अठारह सौ अंठावन के अधिनियम के तहत और भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन बना था? लॉर्ड कैनिंग। और भारत का प्रथम वायसराय भी लॉर्ड कैनिंग। भारत में पहली बार आयकर किसने लगाया था? तो लॉर्ड कैनिंग लगाया था। लॉर्ड एल्गिन प्रथम, इसका कार्यकाल है अठारह सौ बासठ से अठारह सौ तिरसठ। लॉर्ड एल्गिन प्रथम के समय वहाबी आंदोलन का दमन किया गया। वहाबी आंदोलन का दमन किसने किया था? तो एल्गिन प्रथम ने। जॉन लॉरेंस, इसका कार्यकाल है अठारह सौ चौसठ से अठारह सौ उनहत्तर। प्रथम अकाल आयोग का गठन जॉन लॉरेंस के समय में किया गया था। लॉर्ड मेयो, लॉर्ड मेयो का कार्यकाल है अठारह सौ उनहत्तर से अठारह सौ बहत्तर। आर्थिक विकेंद्रीकरण की नीति की शुरुआत की। भारत में प्रथम जनगणना करवाई और सांख्यिकी सर्वेक्षण विभाग तथा कृषि विभाग का गठन लॉर्ड मेयो के समय में किया गया। लॉर्ड नॉर्थब्रुक अठारह सौ बहत्तर से छिहत्तर, कूका विद्रोह का दमन लॉर्ड नॉर्थब्रुक के द्वारा किया गया। लॉर्ड लिटन अठारह सौ छिहत्तर से अठारह सौ अस्सी, द्वितीय अकाल आयोग का गठन लॉर्ड लिटन के समय किया गया। प्रथम दिल्ली दरबार इसी के समय अठारह सौ सत्तर में लागू हुआ, मतलब दिल्ली दरबार आयोजित किया गया, लागू नहीं, अठारह सौ सत्तर में दिल्ली दरबार लगाया गया। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित किया गया अठारह सौ अठहत्तर में तथा द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध लॉर्ड लिटन के समय में हुआ था। लॉर्ड रिपन अठारह सौ अस्सी से चौरासी, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को अठारह सौ बिरासी में रद्द कर दिया। हंटर आयोग का गठन किया गया जो कि शिक्षा से संबंधित है अठारह सौ बिरासी में। भारत में नियमित जनगणना प्रारंभ करवाई अठारह सौ इक्यासी में। लॉर्ड डफरिन अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी कार्यकाल है। द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध अठारह सौ पचासी में बर्मा को भारत में विलय कर दिया गया तथा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में की गई। लॉर्ड लैंसडाउन, लॉर्ड लैंसडाउन का जो कार्यकाल है अठारह सौ अट्ठासी से अठारह सौ चौरानवे और इसी के समय अठारह सौ अठारह सौ अट्ठासी से अठारह सौ चौरानवे, तो अठारह सौ तिरानवे में डुरंड रेखा खींची गई, डुरंड रेखा खींची गई, डुरंड आयोग का गठन किया गया। लॉर्ड एल्गिन द्वितीय अठारह सौ चौरानवे से अठारह सौ अंठानवे अकाल की जांच के लिए लॉयल आयोग का गठन किया गया। अकाल की जांच के लिए लॉयल आयोग का गठन लॉर्ड एल्गिन द्वितीय के समय। लॉर्ड कर्जन अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच तृतीय अकाल आयोग का गठन और बंगाल का विभाजन 1905 में लॉर्ड कर्जन के समय में ही हुआ था। लॉर्ड मिंटो द्वितीय उन्नीस सौ पाँच से उन्नीस सौ दस, उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग की स्थापना, भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ व मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम, सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली का आरंभ, दिल्ली दरबार, द्वितीय दिल्ली दरबार तथा कांग्रेस का विभाजन लॉर्ड मिंटो द्वितीय के समय ही हुआ था। द्वितीय दिल्ली दरबार नहीं, द्वितीय दिल्ली दरबार तो आयोजित किया गया था, द्वितीय दिल्ली दरबार इसी के समय लागू नहीं हुआ था। द्वितीय दिल्ली दरबार जो हुआ था लॉर्ड कर्जन के समय, लॉर्ड कर्जन के समय। कांग्रेस का विभाजन इसी के समय हुआ था उन्नीस सौ सात में। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय बंगाल विभाजन रद्द, तृतीय दिल्ली दरबार और प्रथम विश्व युद्ध लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय सही दिया गया उन्नीस सौ दस से उन्नीस सौ सोलह। लॉर्ड चेम्सफोर्ड उन्नीस सौ सोलह से उन्नीस सौ इक्कीस, होम रूल लीग की स्थापना उन्नीस सौ सोलह में की गई। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस लाया गया। और मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड, प्रांतों में द्वैध शासन आरंभ, असहयोग आंदोलन की शुरुआत की गई। लॉर्ड रीडिंग उन्नीस सौ इक्कीस उन्नीस सौ छब्बीस, चौरी चौरा की घटना कब हुई थी? फरवरी उन्नीस सौ बाईस में। काकोरी ट्रेन डकैती उन्नीस सौ पाँच में, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ पच्चीस, नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस को काकोरी ट्रेन डकैती लॉर्ड रीडिंग के समय ही। और स्वराज पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ तेईस में की गई थी लॉर्ड रीडिंग के समय। उसके बाद लॉर्ड इरविन वायसराय बना था। उन्नीस सौ छब्बीस उन्नीस सौ इकतीस साइमन कमीशन का भारत आना, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित, सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ, प्रथम गोलमेज सम्मेलन तथा गांधी इरविन समझौता इरविन के समय में हुआ था। नेक्स्ट है लॉर्ड वेलिंगटन उन्नीस सौ इकतीस से उन्नीस सौ छत्तीस, द्वितीय व तृतीय गोलमेज सम्मेलन, सांप्रदायिक पंचायत तथा अखिल भारतीय अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना उन्नीस सौ छत्तीस में लॉर्ड वेलिंगटन के समय। लॉर्ड लिनलिथगो उन्नीस सौ छत्तीस से उन्नीस सौ चौवालीस, पृथक पाकिस्तान की मांग, क्रिप्स मिशन तथा भारत छोड़ो आंदोलन। लॉर्ड वेवेल उन्नीस सौ चौवालीस उन्नीस सौ सैंतालीस, वेवेल योजना व शिमला सम्मेलन तथा भारत को स्वतंत्र करने की घोषणा। लॉर्ड माउंटबेटन उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ अड़तालीस, जून उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ अड़तालीस तक अंतिम ब्रिटिश वायसराय तथा स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल। सी राजगोपालाचारी उन्नीस सौ अड़तालीस उन्नीस सौ पचास स्वतंत्र भारत के प्रथम तथा अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन बने थे? सी राजगोपालाचारी। चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस के अंतर्गत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। तो ये रहा हिस्ट्री, और हिस्ट्री को हमने बहुत ही अच्छे ढंग से कंप्लीट करवा दिया, चाहे वो एंशिएंट हिस्ट्री हो, मीडिएवल हिस्ट्री हो या फिर MODERN HISTORY हो। तो चलिए, ये वीडियो आप लोग को पसंद आया ही होगा। अब हम लोग एक साइंस का पार्ट उठा लेते हैं, biology को, और biology को भी कंप्लीट करते हुए चलते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर यह वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक करिएगा। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।